Hiranyagarbha एक ऐसा शब्द है जो सनातन धर्म और भारतीय विचारधारा में सृष्टि का आरंभिक स्रोत माना जाता है। इस शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में हुआ है। Hiranyagarbha का शाब्दिक अर्थ प्रदीप्त गर्भ या अंडा अथवा उत्पत्ति स्थान माना गया है। सामान्यतः Hiranyagarbha शब्द का प्रयोग जीवात्मा के लिए हुआ है, जिसे ब्रह्मा जी भी कहा गया है। इस शब्द को यदि सरल भाषा में समझे तो पता चलता है कि Hiranyagarbha यानी सोने के अंडे के भीतर रहने वाला। तो फिर सोने का अंडा क्या है और सोने के अंडे के भीतर रहने वाला कौन है? ऋग्वेद के अनुसार पूर्ण रूप से शुद्ध ज्ञान की शांतावस्था ही हिरण्य है, यानी सोने का अंडा है, और उसके अंदर निवास करने वाला चैतन्य ज्ञान ही उसका गर्भ है, जिसे Hiranyagarbha कहते हैं। स्वर्ण आभा को पूर्ण और शुद्ध ज्ञान का प्रतीक माना गया है, जो शांति और आनंद देता है। ठीक उसी तरह जैसे प्रातःकालीन सूर्य की अरुणिमा सूर्य के उगने या जन्म का संकेत है। ऋग्वेद के अनुसार ब्रह्मा की चार अवस्थाएं मानी जाती है, जिसमें सबसे पहली अवस्था अव्यक्त है, यानी जिसे कहा नहीं जा सकता, बताया नहीं जा सकता। दूसरी प्राज्ञ है, जिसे पूर्ण विशुद्ध ज्ञान की शांतावस्था कहा जाता है और इसे ही हिरण्य कह सकते हैं। क्षीर सागर में नागशैया पर लेटे श्री हरि विष्णु का चित्रण इसी के आधार पर किया गया है। शैवों ने इसे ही शिव कहा है और मनुष्य की सुषुप्ति भी इसी का प्रतिरूप मानी जा सकती है। सुषुप्ति की अवस्था में ही ऐसे विचार उठते हैं जिन्हें दार्शनिक या वैज्ञानिक स्तर का कहा जा सके। भौतिक विज्ञानियों या वैज्ञानिकों को इसी सुसुप्ति की अवस्था में आविष्कारों की सूझती है। तीसरी अवस्था तेजस है, जो हिरण्य में जन्म लेता है, इसे Hiranyagarbha कहा है। यहाँ ब्रह्मा ईश्वर कहलाता है, इसे ही ब्रह्मा जी कहा है। मनुष्य की स्वप्नावस्था इसका प्रतिरूप है। यही मनुष्य में जीवात्मा है। यह जगत के आरंभ में जन्म लेता है और जगत के अंत के साथ लुप्त हो जाता है। ब्रह्मा की चौथी अवस्था वैश्वानर है। संपूर्ण सृष्टि का निर्माण विस्तार ब्रह्मा का वैश्वानर स्वरूप है। मनुष्य की जागृत अवस्था इसका प्रतिरूप कहा गया है। ऋग्वेद में यह बात भी स्पष्ट रूप से कही गई है कि इससे यह न समझे कि ब्रह्मा या ईश्वर चार प्रकार का होता है, क्योंकि यहाँ ब्रह्मा तो एक ही है, लेकिन उसकी चार अलग-अलग अवस्थाओं को बताया गया है। ब्रह्मा के वही छाया रूप या प्रतिरूप जैसे जागृत, स्वप्न, सुसुप्ति और स्वरूप की स्थितियां मनुष्य की चार अवस्थाओं में भी मिलती हैं। वेदांत और दर्शन शास्त्र के ग्रंथों में Hiranyagarbha शब्द का प्रयोग कई बार हुआ है। इसके अलावा भी अनेक भारतीय परंपराओं में इस शब्द का अर्थ अलग-अलग प्रकार से लगाया जाता है। तो यदि मेरी यह जानकारी आप लोगों को पसंद आई हो तो प्लीज़ जल्दी से इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मेरे आने वाले वीडियोस को भी आप देख सकें। धन्यवाद।